भारत के युवक युवतियों, क्रूज जहाज़ों पर विभिन्न नौकरियों का ये दूसरा वीडियो है। इसमें भर्ती प्रक्रिया को विस्तार से समझाया गया है। इस वीडियो को देखने के पहले मेरा पहला वीडियो कृपया देखिए, जिससे इस वीडियो की कड़ी समझ में आएगी। इसका एक अनुक्रमणिका या सूची देखिए, मैं किस किस विषय में बात करना चाहता हूँ। यहाँ पर दो कोर्सेस हैं। एक पहला कोर्स है बावर्ची बनने के लिए, पुराना कोर्स है, जिसमें जिसने कैटरिंग का कोर्स नहीं किया है और जो टेन प्लस टू पढ़ा हुआ है वो आदमी इसमें जा सकता है। और एक नया कोर्स चालू हुआ है जिसमें लोग क्रूज़ लाइनर में जा सकते हैं। इसका नाम है orientation course for catering personnel. तो इसके बारे में जानकारी दी गई है। S T C W two thousand ten के अंतर्गत आपको कौन-कौन से कोर्सेज करने हैं इसकी जानकारी दी गई है। आप क्रूज़ लाइनर में जाना चाहते हैं तो उसके डॉक्यूमेंटेशन कौन-कौन से लगेंगे, पासपोर्ट, सीमैन बुक इत्यादि इत्यादि, इसकी जानकारी दी गई है। कहाँ पे आप अप्लाई करेंगे उन कंपनियों की कुछ सूची, यानी मैंने आपको एक उदाहरण के तौर पे दिया है। जॉब पोर्टल पे कैसे भरने का है उसकी आपको जानकारी दी है। रिज्यूमे या बायोडेटा जो भी कहे उसे कैसा बनाएं, इंटरव्यू की क्या तैयारी करने की है और उसके बाद में एक अच्छा रिज्यूमे कैसे लिखें उसका एक उदाहरण दिया गया है। और अंत में यूएसए की वीज़ा प्रक्रिया क्या है उसके बारे में मैंने समझाया है। तो अब हम आगे चलते हैं। ये पहला पुराना पाठ्यक्रम का कोर्स है। इसमें क्रूज़ लाइनर के पहले जहाज़ पे बावर्ची आया करते थे। तो आजकल इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से चाहे कोई भी जहाज़ है उसके ऊपर आजकल जो बावर्ची है उनको कोर्स करना पड़ता है। उस कोर्स करने के लिए आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ कॉम्पिटेंसी मिलता है कि अब आपने पूरे कोर्स समाप्त कर लिए हैं या अच्छी तरह आप उत्तीर्ण हो गए हैं और आप बाकी जहाज़ों पे जा कर के एक बावर्ची की तरह नौकरी कर सकते हैं। ये देखिए, ये डीजी शिपिंग का अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर एक पुल डाउन मेनू है। ये डीजी शिपिंग का वेबसाइट है, उसके अंदर पुल डाउन मेन्यू है। इस पुल डाउन मेन्यू में लिस्ट ऑफ अप्रूव्ड कोर्सेस यहाँ पे आएंगे तो लिस्ट ऑफ अप्रूव्ड कोर्सेस को अगर आप खोलेंगे तो आपको ये जो 21 नंबर का कोर्स है उसके अंदर आपको दिखेगा certificate course for maritime catering. ये आपको दिख रहा है। ये छः महीने का कोर्स है, ये साफ दिख रहा है। और इसके बाद में अगर आप यू को क्लिक करेंगे तो कौन-कौन सी कॉलेजेस या कौन-कौन से मैरीटाइम कॉलेजेस ये पढ़ा रहे हैं उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी, जो कि दूसरे पेज पे हैं। और ये आपने जब क्लिक किया तो इसके अंदर दो पेजेस हैं, एक में एक से चौबीस है और एक और पेज आएगा, मैंने केवल एक पेज दिखाया है। तो आप सब पेजेस में जा कर के उनके बारे में जानकारी ले सकते हैं। ये डीजी अप्रूव्ड कोर्स है, आप दूसरी जगह कोर्स नहीं कर सकते हैं। अभी इसके बारे में बोला जाए तो ये छः महीने की अवधि का एक बुनियादी या बेसिक पाठ्यक्रम है। इस पाठ्यक्रम में व्यंजन पकाना, खाद्य और पेय पदार्थों का रखरखाव क्या है कि जहाज में मान लो एक 25 दिन तक जहाज चल रहा है तो उसके अंदर उसका डीप फ्रीज़र में कैसे रखा जाए, उसकी सफाई कैसे की जाए, उसकी एक्सपायरी डेट कैसे चेक किया जाए, उसके बारे में भी पढ़ना उतना ही ज़रूरी है, सीखना उतना ही ज़रूरी है। उसके बाद में जहाज़ के ऊपर क्योंकि आपका पूरा माहौल एक किस्म से अलग हो जाता है तो उसका फेमिलराइजेशन का भी प्रशिक्षण होता है। S T C W two thousand ten के कोर्सेस हैं जिसके बारे में आगे बता रहा हूँ, उसके बारे में पूरी जानकारी है। ये कोर्स जो है वो डीजी शिपिंग द्वारा अप्रूव्ड है और इसमें अंत में आपको परीक्षा में पास होके आपको सर्टिफिकेट ऑफ कॉम्पिटेंसी मिलती है। अब ये सर्टिफिकेट ऑफ कॉम्पिटेंसी है, ये पूरे विश्व में मान्यता प्राप्त है, तो आप किसी भी जहाज में जाकर के काम कर सकते हैं अगर आपके पास इसकी सर्टिफिकेट ऑफ कॉम्पिटेंसी है। मैं अभी क्रूज़ जहाज़ों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं दूसरे जहाज़ों की बात कर रहा हूँ। कार्गो शिप्स है, टैंकर है, कंटेनर है, उनकी बात हो रही है। उसके बाद में इसका मापदंड मैंने बताया है, कितने प्रतिशत मार्क होने चाहिए, कितना पढ़ा होना चाहिए, उसकी आयु सीमा, आयु सीमा में छूट किन किन लोगों को दी गई है। उसके बाद में आपका मेडिकल होता है, तो मेडिकल में मर्चेंट शिपिंग एक्ट के हिसाब से आपको डीजी शिपिंग अप्रूव्ड डॉक्टर से ही मेडिकल करवाना पड़ता है। इसकी पूरी जानकारी आप जा कर के देख सकते हैं, मैंने एक संक्षिप्त रूप में बताया गया है। अभी हम मुख्य का इसमें आते हैं, कोर्स में आते हैं। इसका नाम है, नया पाठ्यक्रम जो है वो है O C C P orientation course for catering personnel, और इसके बारे में मैं आपको जानकारी देता हूँ। Orientation course for catering personnel जो है, आप वेबसाइट पे जाएंगे तो अगेन पुल डाउन सूची में आएंगे, तो पुल डाउन सूची में छाछठ नंबर का जो कोर्स है orientation course for catering personnel, ये 12 दिन का, 12 दिन से लेकर के 18 दिन का कोर्स होगा। 12 दिन का मिनिमम है, कुछ इंस्टीट्यूट 18 दिन का भी करती हैं। और उसके बाद में अगर आप व्यू को क्लिक करेंगे तो आपको आगे के लिस्ट मिलेंगे। ये 24 इंस्टीट्यूट्स की लिस्ट है।
इतने ही इंस्टीट्यूट्स है जो कि कोर्सेज करा रहे हैं, जो कि डीजी अप्रूव्ड है। तो इन्हीं इंस्टीट्यूट्स में करना है आपको, किसी दूसरे इंस्टीट्यूट से चाहे वो बताएँ तो भी नहीं करना है। और कोई भी इंस्टीट्यूट में जाने के पहले आपको डीजी शिपिंग वेबसाइट में जा करके डबल चेक करने का है। ये हो जाने के बाद में अपन ओसीसीपी कोर्स के बारे में थोड़ा देखें। इसके बारे में होटल प्रबंधन और खानपान सेवाओं के छात्रों के लिए एक आशाजनक करियर है। जिसने होटल मैनेजमेंट खास करके किया है, उन लोगों को जो चार साल का कोर्स किया है तो उनके लिए ये एक आशाजनक कैरियर है। इसमें आपको 12 से 18 दिन का एक ओरिएंटेशन कोर्स करना पड़ता है। इसको क्रूज लाइनर में प्रचुर संभावना है, वो लोग इंडियंस को ज़्यादा से ज़्यादा ले रहे हैं, भारतीयों को ज़्यादा से ज़्यादा ले रहे हैं। अधिकतम सीमा मिनिमम आयु जो है, आयु सीमा जो है वो अठारह से अट्ठाईस वर्ष है। इस हर साल काफ़ी उम्मीदवारों का इस करियर में प्रवेश ले रहे हैं। इसमें होटल मैनेजमेंट की डिग्री होना बहुत ज़रूरी है। एक बार प्रवेश लेने के बाद अभ्यर्थी उसके बारे में सीखते हैं जिसका उपयोग उन्हें समुद्र खानपान कार्मिक के रूप में किया जाता है। बेसिकली एक ओरिएंटेशन कोर्स है और इस ओरिएंटेशन कोर्स को अठारह दिन का किया जाता है और बारह से अठारह दिन का। इसके साथ में मेडिकल चेकअप किया जाता है। Medical checkup again DG approved doctor से किया जाएगा। कलर ब्लाइंडनेस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आ, होटल प्रबंधन में योग्यता रखने वाले उम्मीदवारों के लिए क्रूज शिपिंग और पैसेंजर लाइनर्स में रोजगार की पर्याप्त संभावनाएँ हैं। और इनको ये दिया गया है कि आपको अगर डिग्री डिप्लोमा प्राप्त है तो ऐसे विषयों को कवर करने की पूर्ण अवधि में सैलून रेटिंग कोर्स या प्री सी कोर्स करने की आवश्यकता नहीं होती है। जो छः महीने का पुराना कोर्स बताया था ये आपको करने की आवश्यकता नहीं है। इनके लिए केवल एक बारह दिन का फेमिलराइजेशन और एस टी सी डब्ल्यू के कोर्सेस होने के बाद में आगे की क्या प्रक्रिया है वो मैं समझाता हूँ। अभी इसके अंदर ये एस टी सी डब्ल्यू के कोर्सेस हैं, ये दोनों को करना पड़ेगा। एस टी सी डब्ल्यू के कोर्सेज पहले कोर्स और दूसरे कोर्स, पुराना और नए, दोनों लोगों को करना पड़ेगा। इसकी एक पूरी लिस्ट दी गई है। नीचे में मैंने थोड़ी आपको कितना वेतन आज के तारीख में मिल रहा है ये देखिएगा। इसके अंदर स्टाइफंड में, स्टाइफंड यानी आप ट्रेनी हैं, उसके बाद में हेल्पर या असिस्टेंट कुक को हज़ार डॉलर है, पकाने वाले को चौदह सौ है और मेन चेफ को सत्रह सौ डॉलर तक मिलते हैं। और ये सब कोर्सेज करने के बाद में आपको आगे आने के काफ़ी चांसेस हैं। या आपको कुछ फ़ोटो दिए गए हैं जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि काफ़ी राष्ट्रीयता के लोग वहाँ पर एक साथ काम करते हैं। अभी इसके अलावा हमें कौन-कौन से दस्तावेज करने हैं, यानी आप लोगों ने OCCP का कोर्स कर लिया है और उसके बाद में STCW के सब कोर्सेज कर लिए हैं। उसके बाद में आपको एक तो इंडियन पासपोर्ट लगेगा, जिस इंस्टीट्यूट से करेंगे आपको खुद को इंडियन सीमेंस बुक के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। किसी और जगह जा कर के, बम्बई दिल्ली जा कर के सीमेंस आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट भी बनाना पड़ेगा। यह बायोमेट्रिक डॉक्यूमेंट होता है। Yellow fever inoculation certificate must है, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट तो आपको बता चुका हूँ। एक और डॉक्यूमेंट बनता है, उसको बोलते हैं इंडोस डॉक्यूमेंट। तो इसके बारे में आगे में आप देखेंगे, ये देखिएगा, ये इंडियन पासपोर्ट है, ये ऐसा दिखता है। सीडीसी ब्लू कलर का है, लिखा है कंटिन्यूस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट, ये सीमेंस बुक है। ये एसआईडी है, ये इंटरनेशनल रिक्वायरमेंट हो चुकी है। तो आप बोलोगे कि सीडीसी में भी एक आइडेंटिटी है, एसआईडी में भी एक आइडेंटिटी है, है, पर इसकी ज़रूरत है। Indian national database of seafarers, इसको इंडोस बोलते हैं, इसको भी आपको बनवाना पड़ेगा। या तो वो संस्था बना के देगी, आपको मदद करेगी, आपको खुद को भरना पड़ेगा। उसके बाद में यूएस वीसा, यूएस वीसा के बारे में आखिर में बताऊंगा। ये येलो फीवर का सर्टिफिकेट है और आपका एक मेडिकल सेंटर से सर्टिफिकेट कैसे बनेगा इसके बारे में आपको जानकारी दी गई है। आगे चलते हैं। आगे चलने में अभी कौन-कौन सी कंपनियां हैं, ये पूरा कोर्स करने के बाद में ये कंपनियों में आपको अप्लाई करने का है। बम्बई में खास करके प्रसिद्ध क्रूज़ कंपनियां हैं, हिरन इंटरनेशनल है, कार्निवल क्रूज़ है, एमएससी क्रूज़ है, इंडस शिपिंग है, वी शिपिंग है, एयरबोन है, ये कुछ प्रसिद्ध हैं, पर इसके अलावा भी काफ़ी कंपनियां हैं। ये समय-समय पर नई कंपनियां आती रहती है, पर आज के तारीख में ये कंपनियां काफ़ी प्रसिद्ध हैं। जॉब पोर्टल में भी आपको ऑनलाइन जा कर के अगर आप देखेंगे तो cruise career dot in, sea track और एनसीएल में जा कर के आप काफ़ी कुछ भर सकते हैं। अब जॉब पोर्टल में कैसे भरने का है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए, आपको सबसे पहले रजिस्टर करना पड़ेगा, अप्लाई करना पड़ेगा, असेसमेंट होगी वहाँ पर, आपको शायद ऑनलाइन असेसमेंट करेंगे और उसके बाद में आप जहाज़ों पे जा सकते हैं। तो ये एक पोर्टल के अंदर आपको दिखेगा। एक और पोर्टल मैंने दिखाया है, उस पोर्टल को आप देखेंगे, ये सी ट्रैक का पोर्टल है। उसके अंदर देखिए कितने लोगों को उन लोगों ने बोला है। कैसीनो में काम करने वाले हैं, कुलनरी है, एंटरटेनमेंट है, फाइनेंस है, फूड बेवरेज है, गेस्ट रिलेशन है, होटल मैनेजमेंट है। यानी केवल खाना ही नहीं, बाकी लोगों में भी अगर आपने ये बारह दिन का कोर्स किया है तो आप जा सकते हैं।
ये मेन लोग हैं, ये किसी भी जहाज़ पे जाते हैं, deck, electrical, engine, private destination में अगर आप आइलैंड में जा कर के लोगों को घुमा सकते हैं और उसके बाद में बाकी चीज़ों में करा सकते हैं, तो सी ट्रैक में जा कर के आप पूरा आपका बायोडेटा या रेज्यूमे भर सकते हैं। तो ये सी ट्रैक का है, ऐसे काफ़ी हैं, ये केवल मैंने एक उदाहरण दिखाया है। ये देखिए नॉर्वेजियन क्रू लाइन्स है, नॉर्वेजियन क्रू लाइन्स में किस तरह से भरते हैं आपको पूरी जानकारी उसमें मिल सकती है। तो कोर्स कुछ लोगों का कहना है कि कोर्स करने के पहले ही ये भर देना चाहिए और अगर उनसे कोई रिप्लाई आ जाए उसके बाद में सोचना चाहिए कि इसमें हम जा सकते हैं क्या या कोर्स करने के बाद हमें नौकरी मिल सकती है क्या। क्रूज़ भर्ती एजेंसियों के माध्यम से काम करने पर क्या अपेक्षा करें? आ, ये थोड़ा चुनौतीपूर्ण होता है। उसके बाद में आपको शॉर्टलिस्ट होने के लिए, क्योंकि पूरे दुनिया से आप प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं, केवल आप हिंदुस्तान में प्रतिस्पर्धा नहीं कर रहे, पूरे दुनिया से प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। आपका इंग्लिश अच्छा होना चाहिए, आपके पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए, मेडिकल अच्छा होना चाहिए और कई चीज़ें आती हैं। रिज्यूमे चेक, आपका एक रिज्यूमे आपको बनाना पड़ेगा, या तो आप डायरेक्टली कंपनी में भेज रहे हो या भर्ती एजेंसियां जो हैं, जिसका मैंने जिक्र पहले किया था, वो उसे देखेंगे, जांचेंगे और उसके बाद में पूरा भरेंगे। उसके बाद में उसका रेफरेंस भी मांग सकते हैं। जैसे आपने एक फाइव स्टार होटल में काम किया है तो उनका एक रेफरेंस लेटर या उनको फ़ोन करके पूछ सकते हैं, उसकी जानकारी उनके पास होना चाहिए। जहाँ तक हो सके आप सीवी में सच्चाइयाँ बताएं। उसके बाद में वो कुछ खान पान कर्मी पहले अपना बायोडेटा भेजना पसंद करते हैं, इसके बारे में मैंने बोला, और उसके बाद में अपना कोर्सेस बाद में करते हैं। खैर वो आपके ऊपर निर्भर करता है। ये एक रिज्यूमे या बायोडेटा जिसको बोला जाए, उसमें क्या भरने का है इसके बारे में मैंने थोड़ी आपको कल्पना दी है। अनावश्यक बातें ना बताई जाए, जितनी आवश्यक है जो कि आपको बताने का है उतना ही बताइएगा। देखिए सर्टिफिकेशन में किन किन चीज़ों की आवश्यकता है, पर्सनल स्किल है, कंप्यूटर स्किल्स है, ये जो है ये एड ऑन है, ये एड ऑन स्किल्स है, इसकी काफ़ी महत्व होता है। आपने पढ़ाई कहाँ की, उसके बाद में आपने काम कहाँ कहाँ किया, और आपका पासपोर्ट वीज़ा का नंबर और स्कैन कॉपी भी वो लोग मांगेंगे, आपके फ़ोटो की कॉपी मांगेंगे, उसके बाद में वो आपसे संपर्क करेंगे।
दूसरा, आपने जब आपका रिज्यूमे या बायोडेटा भेजा तो वो या तो आपको दफ्तर में सीधा बुलाएँगे और बोलेंगे चलो आपका थोड़ा इंटरव्यू हो जाए, या ऑनलाइन इंटरव्यू भी हो सकता है। उसमें अगर आप उत्तीर्ण हो गए या पास हो गए तो आगे की बात बोलें तो उसके बाद में आपको जो काम किया है उसके बारे में एक आदमी पूछेगा, जैसे आप रसोइया हैं या शेफ हैं तो वो पूछेगा कितने लोगों का आपने काम किया एक साथ, क्या 500 लोगों का खाना बना सकते हैं? तो जो टेक्निकल सवाल है उसके बारे में वो पूछेगा। वो सब हो जाने के बाद में आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा या आपको बोला जाएगा कि हम आपको ले रहे हैं, और ये आपके पूरे इसकी प्रक्रिया है जिसके ऊपर आपको ध्यान रखना है। अच्छा, ये जो आपका है, आपके और क्या अपेक्षा कर सकते हैं, उसमें एक उम्मीदवार के रूप में आपके पूरे डॉक्यूमेंटेशन है वो चेक करेंगे, वो पूरे डॉक्यूमेंटेशन चेक होंगे। उसके बाद में S T C W, medical, visa, seaman सेवा, पुलिस मंजूरी, कई बार पुलिस वेरिफिकेशन का कागज़ भी मांगते हैं, आपके पुलिस थाने से जाकर के एक वेरिफिकेशन का एक सर्टिफिकेट बनाना पड़ता है। आ, अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स कम है, मैंने जहाँ तक हो सके पूरे डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी दी है, पर हो सकता है कि वो एक दो डॉक्यूमेंट्स आपसे और मांगे, तो वो क्रूज़ भर्ती एजेंसी आपको बोलेगी कि यहाँ तक तो ठीक है, पर एक दो आपके डॉक्यूमेंट्स अभी भी कम हैं, उन्हें लेके आइए। ठीक है, उसके बाद में जैसे ही डॉक्यूमेंट्स हो जाएँगे और एक बार आपको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, वो आपसे आशा करते हैं आप जल्दी से जल्दी जहाज पे ज्वाइन होने के लिए तैयार हो जाएं। फिर ये ना कहें कि मेरे को दो महीने की छुट्टी दीजिए या मेरे को आधे दिन की छुट्टी दीजिए, बोलेंगे अभी चलो। ज्ञान प्राप्ति वहाँ पर ज्वाइन होने के पहले आपको फिर से जिस कंपनी में जा रहे हैं उनका कल्चर या वो लोग किस तरह से काम करते हैं उसके बारे में जानकारी के लिए एक इंडक्शन कोर्स दिया जाएगा। ये नॉर्मली दो से पाँच दिन का होता है, जिसमें आपको क्रूज़ लाइन में कैसे काम करने का है, वहाँ के रूल्स रेगुलेशन क्या है, वो आपको पूरा बताया जाएगा। अभी रिज्यूमे कैसे लिखा जाए उसके बारे में मैंने थोड़ी जानकारी दी है, और ये जो रिज्यूमे है, क्योंकि रिज्यूमे आपको इंग्लिश में ही भेजना है तो मैंने पूरा का पूरा इंग्लिश में ही लिखा है, और उसमें किस तरह से लिखा जाए कि कंपनी और जॉब प्रोफाइल, जब आप रिज्यूमे बनाएंगे तो इस बात का ध्यान रखिए आप कहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं और वो कि, उन्हें किस चीज़ की आवश्यकता है।
रेलेवेंट बातें बताइए। आपने मान लो पीएचडी किया हुआ है कॉमर्स में, तो उसकी अभी यहाँ आवश्यकता नहीं है, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स बताइए, कितने लोगों के लिए आपने खाना बनाया है या आप कितने लोगों को एक साथ इवेंट मैनेजमेंट में संभाल सकते हैं, और उसके बाद में सही शब्दों का चयन करें, ये उतना ही ज़रूरी है। और सही शब्दों का चयन आप करेंगे और आपका रिज्यूमे जितना अच्छा होगा तो फर्स्ट इम्प्रेशन बोला जाए वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। उसके बाद में आपके जो स्किल है, हुनर है, उसके बारे में बताइए। मुझे कंप्यूटर आता है या मैं और ये चीज़ें कर सकता हूँ, ये आपके काम में आएंगे तो वो बोलेगा चलो भाई ये आदमी उतना ही काम और ज़्यादा कर सकता है। रेलेवेंट इन्फॉर्मे एजुकेशन बताइएगा, वो आपको बात कर चुका हूँ। बेस्ट इन्फॉर्मेशन फर्स्ट, आप जिसमें सबसे ज़्यादा अच्छे हैं वो सबसे ऊपर रखिएगा। वो जाने के बाद में जो बातें बतानी है वो संक्षिप्त में बताइएगा, उसको विस्तार न कीजिएगा और उसमें गलतियां कम करें। आपका पासपोर्ट है, सीडीसी है, उसका नंबर है, आपकी भाषा है, शब्द है, वो रिज्यूमे में गलतियां कम से कम करें, क्योंकि ये फर्स्ट इम्प्रेशन देने वाली है। अभी अमेरिकन वीज़ा अप्लाई करने के लिए आपको क्या काम करने का है, ज़्यादातर जहाज़ यूएसए को जा रहे हैं और यूएसए में कोई भी सीमेन आता है तो उसके लिए उनको वीज़ा की आवश्यकता पड़ती है। अब ये जो वीज़ा है वो जहाज़ में जाने के लिए है या एयरलाइन के कर्मचारियों के लिए है। इस वीज़ा को सी वन डी बोलते हैं। ये सी वन डी जो होता है वो केवल आप जहाज़ पे जा सकते हैं, आप पूरे शहर में या अमेरिका में घूम नहीं सकते हैं। वो सी वन डी उनको आपको मिलता है, उसके लिए एक महीने का समय लगता है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप वीज़ा हर कंपनी पूछेगी कि आपके पास सी वन डी वीज़ा है क्या, तो जो कंपनी में आप पहली बार जा रहे हैं उनको बोलिए मेरे को सी वन डी के लिए एक लेटर दे दीजिएगा। वो लेटर लेकर के उसके बाद आप जब अमेरिकन कॉन्सुलेट में जाएंगे तो आपको पाँच साल का वीज़ा मिलेगा। और आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो आपको थोड़ी जानकारी पूछेंगे, आप किस कंपनी में जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो। आपको जिस कंपनी ने चिट्ठी दी है आप वही जानकारी दे, अलग से जानकारी न दे। उस चिट्ठी में जहाँ जो अपने यूएस कंपनी को दी है कि मैं इस जहाज़ पर चढ़ने वाला हूँ तो उसी जहाज़ का नाम बोले, मैं इस बंदरगाह से चढ़ने वाला हूँ उसी बंदरगाह का नाम बोले, मैं इस तारीख को जाने वाला हूँ उसी तारीख का नाम बोले, अलग से न बोले कि चिट्ठी में अलग लिखा है और आप अलग बोल रहे हो तो आपका वीज़ा रिजेक्ट हो सकता है। इस बात का ध्यान रखिएगा।
डॉक्यूमेंटेशन के बारे में बताया है कि ये आपके बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। इंटरव्यू में भी आपको छोटा सा शुरू में इंटरव्यू होगा, अगर आप बार बार जाते हैं तो आपको इसमें कष्ट नहीं होगा। आखिर में मैं यही बोलूँगा कि आपको कोई प्रश्न हो तो आप निसंकोच मेरे से पूछें। मेरे से कुछ गलती हुई है तो मैं उसको करेक्ट करने की कोशिश करूँगा और आशा करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा भारतीयों को जिन्हें क्रूज़ लाइन में काम करने की इच्छा है, नौकरी मिलने की संभावना है, वो ज़रूर प्रयत्न करें, आप सफल रहेंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको कोई भी प्रश्न पूछने का है यूट्यूब पे ही स्पष्ट रूप से पूछिएगा। कुछ लिखने में गलती हो रही हो या आपको ऐसा लगता है कि मैंने गलत लिखा है तो मैं उसको करेक्ट कर दूंगा, तो मुझे बताइएगा। धन्यवाद। आपके लिए आप सबको दिन शुभ हो।